तो व्यूअर्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ये पेपर कप्स लिए हुए हैं, मार्केट में बहुत ही ईजिली अवेलेबल हो जाते हैं। आपको साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है किस साइज़ का आप बनाना चाहते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे बर्ड प्लस का एक मल्टीविटामिन का टॉनिक होता है बर्ड्स के लिए, ये मैं हमेशा यूज़ करता हूँ पानी में इनके। और मैंने इस बार जो है CALCIUM BLOCK में भी मैंने यूज़ किया जिससे CALCIUM के साथ इनको सारे न्यूट्रिएंट्स भी मिल जाए। यहाँ पे मैंने पीओपी लिया है, आपको किसी भी हार्डवेयर या पेंट शॉप की दुकान में आपको मिल जाएगा। दस रुपये पर केजी इसका रेट है, तो आपको ज़रा सा लेना है अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। उसके बाद मैंने यहाँ पे काला नमक लिया हुआ है, जिसको रॉक सॉल्ट भी कहते हैं। आ, करीब मैंने दो से तीन चुटकी भर इसको लिया है, जिससे थोड़ा उनको टेस्ट लग जाए। उसके बाद मैंने यहाँ पे हार्डवेयर की दुकान में आपको इजीली मिल जाएगा सरिया बांधने वाला तार कहते हैं इसको, आयरन वायर होता है पतला, तो आपको जो है ब्लॉक्स लटकाने में ईजी हो जाएगा केज में, आप उसको बांध सकते हैं। तो उसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे पीओपी में पानी मिलाया, काला नमक मिलाया, उसको अच्छे से आपको मिक्स करना है। उसकी कंसिस्टेंसी जो है काफ़ी सही रखनी पड़ेगी आपको, ज़्यादा उसमें लम्ब्स नहीं बनने चाहिए, नहीं तो क्या होगा कि एयर के प्रेजेंस की वजह से वो आपका जो ब्लॉक होगा वो सही से जम नहीं पाएगा, हार्ड नहीं हो पाएगा, तो वो टूट जाएगा, कमज़ोर रहता है बीच से। तो आपको अच्छे से उसको मिक्स करना है और पानी आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा जो है गाढ़ा भी ना हो जाए। तो ये मिक्सचर आपको काफ़ी अच्छे से बनाना है, उसको अच्छे से मिक्स करिएगा ताकि इसका जो काला नमक मैंने जो यूज़ किया है काफ़ी अच्छे से मिल जाए। आपको भी ऐसे ही करना है। और यहाँ पे मैंने देखिए प्लास से जो है तार मैंने काट लिए छोटे-छोटे, उसको लटकाने के लिए। ये जो है पेपर कप्स हैं, साइज़ आपके ऊपर डिपेंड करता है, बड़े साइज़ का भी ब्लॉक बना सकते हैं डिपेंडिंग कि आपके पास बर्ड्स कितनी है। मेरे पास तो काफ़ी ज़्यादा बर्ड्स हैं, इसलिए मुझे बहुत सारा मैंने करीब दस बारह के करीब मैंने बनाया है। तो उसके बाद आपको इसमें ग्लासेस में बांट देना है अपना जो है मिक्सचर पूरा। ज़्यादा ऊपर तक ना भरिएगा, थोड़ा कम ही भरिएगा क्योंकि वायर भी लगाएंगे तो वो स्पिल हो सकता है बाहर। उसके बाद मैं यहाँ पे जो है वायर लगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो सही से लगा नहीं, क्योंकि जो है वो थोड़ा लिक्विड मतलब काफ़ी ज़्यादा पतला था सॉल्यूशन। तो मैं नेक्स्ट डे का भी वीडियो मैंने शूट किया हूँ मैं दो दिन बाद, तो वो आप देखिए, आगे बने रहिएगा इस वीडियो में। तो व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं ये दो दिन बाद का वीडियो है। ये सारे CALCIUM BLOCKS बहुत ही अच्छे से जम गए हैं। इनको अब क्या करना है, आपको पेपर कप्स को फाड़ना है अच्छे से। मैंने इसमें ऑयल वॉयल कुछ नहीं लगाया था, ये अपने आप ही देखिए ईजिली बाहर आ जा रहा है पेपर कप। आपको इसी तरह फाड़ लेना है। और ये देखिए पूरा ठोस एकदम हार्ड देखिए CALCIUM BLOCK बना है। काफ़ी सही जो है इसकी कंसिस्टेंसी थी, इसलिए जो ये हार्ड बन पाया, नहीं तो ये टूट भी जाता है, पीओपी बहुत कमज़ोर होता है। तो इसमें आप देख सकते हैं ये सारे ब्लॉक्स को जो है जितने रिक्वायर्ड थे, जितने ज़रूरत मैंने समझे उतने मैंने इसको फाड़ दिया। बाकी सूखने के लिए मैंने फिर से रख दिया, वो थोड़ा और जिससे टाइट हो जाए। ये दो दिन बाद का वीडियो मैं बना रहा हूँ।
अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अपने चैनल में लाता रहता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मैं हेल्प कर सकूँ। जितना मैंने एक्सपीरियंस अपना जो है मेरे पास है, मैंने जितना आज तक सीखा है, वही मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल में अगर आप मेरे चैनल पहली बार देख रहे हैं तो। तो इसी तरह जो है आपको निकालना है, ये ब्लॉक्स आप देख सकते हैं। सारे मैंने जो है मैंने फाड़ लिए इसके कप्स। काफ़ी अच्छा जो है ये तो देखिए मार्केट में मिल जाता है, पेट शॉप्स में भी मिल जाता है, कटल फ़िश बोन जिसको कहते हैं, समुद्री झाग या समुद्री फेना जिसको कहा जाता है। तो देखिए अब बहुत लोगों के घर में, घर से पास नहीं होता है पेट शॉप या कोई पंसारी के दुकान में भी मिलता है, जैसे अमीनाबाद में माता बदल पंसारी के दुकान में मिलता है, पाँच सौ रुपये के जी है वो समुद्री झाँक। तो आप घर में भी बहुत ईजीली बना सकते हैं। बहुत मतलब मान के चलिए ये दस से पंद्रह रुपये में मेरे दस से बारह ब्लॉक्स बने हैं। बहुत ही सस्ता जो है और अच्छा मतलब कैल्शियम का सोर्स आप अपने बर्ड को दे सकते हैं। इसके आगे मैंने बर्ड्स खाती हुई, उस वो भी वीडियो मैंने इसमें अटैच किया, आप आखिरी तक बने रहिए मेरे वीडियो में, आप वो भी देखिए बर्ड्स कैसे खा रही हैं। तो व्यूअर्स यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा ब्रीडिंग केज है। तो यहाँ पे मैंने देखिए ब्लॉक्स लगा दिए जो मैंने आपको अभी दिखाया, कप से निकाल के वो मैंने लगाए और देखिए बर्ड्स कितनी शौक से खा रही हैं। ये सारे जितने भी मेरे करीब पंद्रह से अट्ठारह मटकियाँ मेरे इसमें लगी हुई हैं और इसमें लगभग सब में जो है एग्स हैं, बच्चे भी हैं। मैं उसका भी वीडियो आगे बनाऊंगा। तो आप प्लीज़ जो है लाइक करिएगा, शेयर करिएगा इस वीडियो को और कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा आपको वीडियो।